नमस्कार, Stock Market Investment Course के नेक्स्ट वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के मैं इस वीडियो में आप लोगों को financial statement के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों मैं शुरू में ही आपको बता दूं, financial statement के अंदर तीन चीज़ें आ जाती है। सबसे पहले profit And Loss Statement, उसके बाद balance sheet और उसके बाद cash flow statement. तो दोस्तों इस वीडियो में हम हाल फिलहाल यह profit And Loss Statement है इसी के ऊपर बात करने वाले हैं। और दोस्तों दो और मैं वीडियो बनाऊंगा जिसमें balance sheet स्टेटमेंट और cash flow statement के ऊपर हम बात करेंगे। तो चलिए अब हम इस वीडियो को करते हैं इसे स्टार्ट। मैं हूं आपका दोस्त Mangesh Kumar और स्वागत है आप सभी लोगों का Mangesh Kumar 2.0 चैनल के एक नए वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को देख लेते हैं। यह हमारा Stock Market Investment Course का चौवालीसवां वीडियो है, एडवांस लेवल का बाईसवां वीडियो है। पिछले सारे वीडियो को अगर आप बिल्कुल फ्री में देखना चाहते हैं तो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हैं। अब दोस्तों हम अपने वीडियो के टॉपिक के ऊपर आ जाते हैं और दोस्तों हम आपको बताते हैं कि आखिर क्या होता है Profit And Loss Statement, जिसे हम सभी लोग शॉर्ट में p&l statement भी बोलते हैं, यानी कि Profit And Loss Statement. तो यह तो आपको समझ में आ गया। दोस्तों मैं आपको बता दूं, Profit And Loss Statement देखना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि भैया इसी से हमें पता चलता है कि कंपनी का बिजनेस किस तरीके से चल रहा है। तो सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर Profit And Loss Statement का मतलब क्या होता है, आखिर यह क्या होता है। तो यहाँ पर लिख दिया हूँ, यह एक बिजनेस के पूरे फाइनेंशियल ईयर के परफॉर्मेंस को दिखाता है। एक साल में कंपनी का बिजनेस किस तरीके से गया है वह सब कुछ उस साल के यहाँ पर Profit And Loss Statement में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो अब तो आपको समझ में आ गया होगा कि Profit And Loss Statement कितना ज़्यादा जरूरी है किसी भी कंपनी का देखना। अगर आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो Profit And Loss Statement को देखने के बाद ही इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। तो यह तो भैया आपको समझ में आ गया। अब दोस्तों यह कब से कब तक का दिखाता है, अगर दोस्तों हम बात करें, अगर मैं मान के चलिए 2023 का कोई भी एक कंपनी है, उसके 2023 का फाइनेंशियल ईयर में जाके हम भैया उसका Profit And Loss Statement देखें, किसी भी कंपनी का 2023 का हम Profit And Loss Statement देखें तो यहाँ पर हमें 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 तक का जो भी उसका बिजनेस परफॉर्मेंस रहेगा वह हमें फाइनेंशियल ईयर 2023 के Profit And Loss Statement में हमें देखने के लिए मिल जाएगा, एक साल का दिखाता है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक फाइनेंशियल ईयर चार क्वार्टर को लेके बनता है, तो इन चारों क्वार्टर को क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो सब हमें एक फाइनेंशियल ईयर में दिखाई देता है। दोस्तों मैं एक अलग से वीडियो बना दिया हूं क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर, उस वीडियो को आप सबसे पहले जाके देख लीजिए, उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा तो आपको सब कुछ समझ में आएगा। लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो ऊपर आई बटन पर भी क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ तक तो आपको पूरा क्लियर हो गया। तो अब दोस्तों आप समझ गए होंगे कि आखिर क्या होता है Profit And Loss Statement. अब हमें यह देखना कैसे है और क्या-क्या देखना है यह बताता हूं। तो आप चाहे तो अपने मोबाइल से भी देख सकते हैं, आप चाहे तो लैपटॉप पीसी से भी देख सकते हैं। मैं अभी हाल फिलहाल अपने मोबाइल से देखने वाला हूं और आपको दिखाने वाला हूं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, Profit And Loss Statement को ही कई बार लोग income statement भी बोल देते हैं, तो इसका मतलब भी सेम होता है। income statement अगर कोई आपसे कहता है कि भैया निकालिए और देखिए, तो उसका मतलब है Profit And Loss Statement आपको वो देखने के लिए बोल रहा है। financial statement को कई बार लोग लैंग्वेज ऑफ बिजनेस भी बोल देते हैं, तो दोनों का मतलब सेम होता है। तो यह तो आपको समझ में आ गया। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से किसी भी कंपनी का Profit And Loss Statement आप देख सकते हैं। तो इसके लिए आप गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लीजिए और गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च लिस्ट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर स्क्रीनर डॉट इन लिख के आप सर्च कर दीजिए। स्क्रीनर डॉट इन लिख के आप जैसे ही सर्च करते हैं भैया आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाता है। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले ऊपर की तरफ यहाँ पर तीन बिंदु दिखाई देगा, तो इस पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ पर आके इस डेस्कटॉप साइट के सामने, डेस्कटॉप साइट के सामने जो बॉक्स दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि ये डेस्कटॉप साइट पे चला जाए। अब जिस भी कंपनी का आपको देखना है, एग्जाम्पल के तौर पे हम देख रहे हैं अभी रिलायंस इंडस्ट्री का, तो चलिए भैया यहाँ पर सबसे पहले तो हम इसको बंद करें और यहाँ पर हम लिखते हैं जिस भी कंपनी का आपको देखना है उस कंपनी का नाम आपको सिंपली लिख देना है। जैसे कि मैं रिलायंस इंडस्ट्री लिख दिया हूँ और लिख के हम सर्च कर देते हैं। सर्च करते हैं तो भैया हमारे सामने कुछ इस तरीके से आ जाता है। हमें क्या देखना है, P N L statement, profit and loss statement, तो यह देखना है। तो यहीं पे दोस्तों ऊपर की तरफ आप देखिएगा ना, तो यहाँ पर दोस्तों Profit And Loss का आपको एक सेक्शन दिखाई देगा यहाँ पर। तो अब दोस्तों आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक कीजिएगा तो भैया यहाँ पर यह खुल के आ जाता है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। नहीं तो दोस्तों इस तरीके से नीचे भी करके आप आ सकते हैं इस पेज पे। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप चाहते हैं तो स्टैंडर्ड लोन भी देख सकते हैं और कंसोलिडेटेड भी देख सकते हैं। तो दोस्तों हम क्वार्टरली रिजल्ट वाला जो वीडियो बनाए थे ना, उसी में स्टैंडर्ड लोन क्या होता है यह भी बता दिए थे और कंसोलिडेट क्या होता है यह भी बता दिए थे। तो अभी हाल फिलहाल हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पर कंसोलिडेटेड क्योंकि हमें भैया पूरा देखना है, कंपनी का जितना सारा बिजनेस है सबको एनालाइज करना है, तो इसीलिए हम लोग इसी के ऊपर आ जाते हैं। अगर आपको देखना है कंसोलिडेटेड या स्टैंडर्ड लोन, तो यहाँ पर आप सिंपली क्लिक कीजिएगा। अभी तो कंसोलिडेटेड खुला हुआ है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। स्टैंडर्ड लोन आपको देखना है तो आप सिंपली इस पर क्लिक कीजिएगा ना, तो स्टैंडर्ड लोन भी खुल के आ जाता है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अभी हाल फिलहाल हमें कंसोलिडेटेड देखना है तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर भैया हमारे सामने खुल के आ जाता है। थोड़ा इंटरनेट स्पीड स्लो चल रहा है जिसकी वजह से थोड़ा दिक्कत हो रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे आपको सिर्फ सिखाने के पर्पज़ से बता रहा हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यह वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। मैं किसी कंपनी को खरीदने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, किसी भी कंपनी के शेयर को बेचने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। यहाँ पर मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं जो एजुकेशन दे रहा हूँ यहीं बस सीखिए, यहाँ पर कोई बाई और सेल रिकमेंडेशन नहीं है। अभी हम हाल फिलहाल रिलायंस इंडस्ट्री के p&l statement में हम मार्च 2023 का देखने वाले हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम समझाते हैं, इसी तरीके से आप किसी भी कंपनी का कभी कभी देख सकते हैं। तो इसमें देखिए मार्च 2023 कहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पर इसमें ढूंढिए। जैसे कि यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो यह भैया profit And Loss Statement वाला सेक्शन है और इसमें देखिए कि मार्च 2023 कहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए मार्च 2023 दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या देखना है, हमें देखना है कंपनी के सेल। कंपनी का सेल बढ़ रहा है कि नहीं। अगर कंपनी का सेल्स बढ़ रहा है तो ठीक है, तो सेल्स हमें देखना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कब कितना रहा है। आप 2013 का देखते हैं तो इतना था, बढ़ते जा रहा है, यहाँ पर थोड़ा गड़बड़ा गया था। और उसके बाद दोस्तों ये काफ़ी पुराना हो चुका है, हमें 2023 वाला देखना है। तो 23 वाला देखना है तो यहाँ पर आते हैं तो देखिए यहाँ पर 2023 में कितना कंपनी का सेल हुआ है, आठ लाख छिहत्तर हज़ार तीन सौ छियानवे करोड़, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। वहीं दोस्तों 2022 में कितना था, छः लाख अंठानवे हज़ार छः सौ बहत्तर करोड़। तो यहाँ पर कंपनी का सेल बढ़ा है। तो हम तो यही चाहते हैं कि कंपनी का सेल बढ़े, और कंपनी का सेल यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे हैं कि बढ़ते जा रहा है। अगर कंपनी का सेल बढ़ रहा है तो बहुत ही बढ़िया है, बस यही हमें चाहिए, कंपनी का सेल बढ़ना चाहिए। कंपनी का सेल अगर बढ़ रहा है तो ठीक है, अगर नहीं बढ़ रहा है तो भैया रिसर्च कीजिए क्यों नहीं बढ़ रहा है। कंपनी का, कंपनी जो प्रोडक्ट तैयार कर रही है वही नहीं बिकेगा, कंपनी का सेलिंग ही नहीं होगा तो कंपनी की कमाएगी कहाँ से। तो सेल बढ़ना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आप सेल देखिए कि कंपनी का सेल बढ़ रहा है कि नहीं। उसके बाद दोस्तों आपको देखना है कंपनी का सेल्स ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ भी होना चाहिए। तो यह कहाँ पे आपको मिलेगा, यहाँ पर दोस्तों आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा। तो इसके लिए यहाँ पर सेल के बगल में प्लस का जो आइकन आपको दिखाई दे रहा है, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा जूम करता हूँ, इस प्लस वाले पर क्लिक कीजिएगा ना तो देखिए यहाँ पर सेल्स ग्रोथ जो कि परसेंट में दिखाई दे रहा है। हमें देखना है मार्च दो हज़ार तेईस का, तो यहाँ पर आ जाते हैं तो मार्च 2023 का हमें यहाँ पर दिखाई देगा, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह भी ठीक ठाक है दोस्तों, और के मुकाबले तो हमारा यहाँ पर बढ़ ही रहा है, तो यह भी ठीक है, परसेंट के टर्म में दिखाई दे रहा है। तो आप देखिए कि कंपनी का सेल ग्रोथ कितना परसेंट जो कि बढ़ा है घटा है, यह आपको देख लेना है। मैं यह एजुकेशन पर्पस के लिए बता रहा हूँ कि यह सब कुछ आपको देखना है। बढ़ रहा है ठीक है, ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए, माइनस में नहीं जाना चाहिए, तो यह तो आपको पता चल गया। अब दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ समझाने की आपको कोशिश करूँ तो किसी भी कंपनी का, कोई भी कंपनी हो तो उसका सेल और प्रॉफिट जो ग्रोथ है, सेल प्रॉफिट ग्रोथ है, यह सी ए जी आर के फॉर्म में देखा जाता है, यानी कि हर साल कंपनी कितना परसेंट से ग्रो कर रही है। अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे समझे, कोई कंपनी है जिसका हर साल का सी ए जी आर रेट जो कि परसेंट के टर्म में दस परसेंट का है, यानी कि दस परसेंट से वो कंपनी ग्रो कर रही है, दस परसेंट से ग्रो कर रही है, और कंपनी का पहले साल का जो सेल था वह सौ रुपया का था, सौ रुपये का था। एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहा हूँ, समझने की कोशिश कीजिएगा, सौ रुपये का था। तो अगले साल कितना हो जाएगा, दस परसेंट से ग्रो कर रहा है तो भैया अगले साल यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा सीधे एक सौ दस, जो कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, नॉर्मल सी बात है। तो दूसरे साल इतना यह हो जाएगा। अब दोस्तों तीसरे साल कितना हो जाएगा अगर दस परसेंट से बढ़ेगा तो आप कहिएगा कि भैया सौ तो दस परसेंट से बढ़ा तो एक सौ दस, तो अब होना चाहिए एक सौ बीस, एक सौ बीस ही ना होना चाहिए। तो यह भैया गलत है, एक सौ बीस नहीं होगा बल्कि एक सौ इक्कीस होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पर पिछले साल को बेस मान के देखा जाता है, शुरू हुआ है तब से नहीं, पिछले साल को बेस मान के देखा जाएगा कि पिछले साल क्या था और उससे दस परसेंट यहाँ पर देखा जाएगा तो एक सौ इक्कीस हो जाएगा। वैसे ही चौथे साल एक सौ तैंतीस, पाँचवें साल एक सौ अड़तालीस और इसी तरीके से बढ़ते जाएगा। पिछले साल को बेस मान के यहाँ पर यह निकाला जाता है। थोड़ा मेरा मार्कर नहीं चल रहा है तो दूसरा उठा लूँ। तो पिछले साल को बेस मान के यहाँ पर निकाला जाता है। तो यह तो आपको समझ में आ गया। तो यह भैया आपका क्लियर हो गया सेल और यहाँ पर सेल ग्रोथ। तो अब दोस्तों तीसरा आपको देखना है एक्सपेंस, यानी कि कंपनी जो अपना प्रोडक्ट तैयार कर रही है उसमें कितना खर्चा आ रहा है कंपनी का, तो वही आपको देखना है। तो यह कैसे आपको देखना है, इसके लिए आपको यहीं पे आ जाना है, यहीं पे आना है और इसी में आप देखिएगा तो यहाँ पर एक्सपेंस आपको दिखाई देगा। तो यह खर्चा भी देखना है, जितना कम खर्चा होगा उतना ही बढ़िया है। तो यहाँ पर आके आप देख सकते हैं। तो कंपनी का जब सेल बढ़ा है तो भैया खर्चा भी तो बढ़ेगा ना, तो यहाँ पर खर्चा आप देख सकते हैं जो कि सात लाख चौंतीस हज़ार अठहत्तर करोड़ का है, तो वह यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यह आपको देख लेना है, ज़्यादा ज़्यादा भी खर्चा नहीं होना चाहिए, तो यह आपको देख लेना है।
उसके बाद दोस्तों आप चाहते हैं तो क्या-क्या खर्चा हो रहा है यह भी देख सकते हैं। तो इसके लिए आप क्या कीजिएगा कि यहाँ पर एक्सपेंस में जो प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है इस पर अगर आप क्लिक कीजिएगा तो दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि मटेरियल कॉस्ट कितना आ रहा है, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कितना आ रहा है, जो कि लोग काम करते हैं एम्प्लॉय तो उनका कॉस्ट कितना आ रहा है, अदर कॉस्ट क्या है, वो सब कुछ यहाँ पर आके आप देख सकते हैं। तो यह भी आपको देख लेना है, तो एक्सपेंस आपको देखना है। तो यह तो हो गया, तीसरा आपको यह देखना है। चौथा आपको देखना है ऑपरेटिंग प्रॉफिट, क्योंकि सारा खेल यहाँ पर जो कि कमाई का होता है, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना आ रहा है यह भी देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो वह भी दोस्तों आप देख सकते हैं जो कि यहाँ पर आके यह देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपको दिखाई दे रहा है। तो वह अभी दोस्तों यहाँ पर आप आके देख सकते हैं, जैसे कि मार्च 2023 का हम देख रहे हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। तो यह तो भैया एक लेखा से बढ़िया ही है, मान के चलेंगे बढ़िया है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी आपको देख लेना है। अब यह ऑपरेटिंग प्रॉफिट का कॉन्सेप्ट क्या होता है तो इस पर हम पहले भी वीडियो बना दिया है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्या होता है। अगर आप हमारा वीडियो देखते आ रहे होंगे तो आपको अच्छा तरीके से पता होगा, और ऐसे भी समझ सकते हैं कि ऑपरेटिंग जो चल रहा है कंपनी और उसमें कितना प्रॉफिट आ रहा है उसी को ना ऑपरेटिंग प्रॉफिट के अंदर जोड़ा जाता है। तो यह तो आपका कन्फर्म हो गया। उसके बाद दोस्तों आपको देख लेना है ओपीएम, यानी कि यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। ओपीएम का फुल फॉर्म होता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, यानी कि कंपनी जो अपना सामान तैयार कर रही है वह अपना सारा कुछ छाड़ दे रही है, उसके बाद कितना कंपनी का मार्जिन आ रहा है। प्रोडक्ट सेल करने के बाद कंपनी के पास मार्जिन कितना आ रहा है, बेच रही है प्रोडक्ट तो सेल करने के बाद मार्जिन कितना आ रहा है। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो यह परसेंट के टर्म में आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि ओपीएम आपको दिखाई दे रहा है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, और यहाँ पर आके आप देखते हैं तो मार्च 2023 की अगर हम बात करें तो 16% का चल रहा है। तो यहाँ पर मैं लिख भी दिया हूँ। तो इसका फॉर्मूला होता है, ओपीएम के ऊपर हम एक अलग से प्रॉपर वीडियो बनाए थे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट बटा नेट सेल गुना हंड्रेड, और यह निकाल के भी हम दिखाए थे कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट कैसे निकाल सकते हैं, ओपीएम कैसे निकाल सकते हैं ओपीएम परसेंट में। तो इस सब के ऊपर जो मैं यहाँ पर बताया हूँ यह दोनों, तो इसके ऊपर मैं फुल प्रॉपर वीडियो बना दिया हूँ। आप चाहते हैं तो जाके देख सकते हैं, लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप हमारे कोर्स में भी जाके देख सकते हैं। तो वो जाके देख लीजिए। अगर आप शुरू से हमारे वीडियो को देखते आ रहे होंगे तभी ये सब कुछ आपको समझ में आएगा, नहीं तो नहीं समझ में आने वाला है। क्लियर बात बोल रहा हूँ। और दोस्तों पिछला आप हमारा वीडियो नहीं देख रहे हैं क्वार्टरली रिजल्ट वाला, तब तो भैया और समझ में आपको नहीं आ रहा होगा, तो आप जाके वो वीडियो आप पहले देख लीजिए, उसके बाद इस सबको देखिएगा तो आपको समझ में आएगा, क्योंकि ये स्टॉक मार्केट का कोर्स चल रहा है और इसमें थोड़ा बहुत मुश्किल होता ही है। तो यह भी आपको देख लेना है OPM operating profit margin percent के टर्म में कि कितना परसेंट कंपनी का मार्जिन आ रहा है। जितना ज़्यादा मार्जिन होगा सेल करने के बाद उतना ही हमारे लिए बेस्ट होगा। तो यहाँ पर कंपनी का 16% का चल रहा है। कुछ कंपनियाँ होती हैं जो कि क्या करती है कि वो अपना प्रोडक्ट बनाई, कोई एक प्रोडक्ट बनाई जो कि उसे सेल कर रही है, तो उस पर उसको अच्छा खासा मार्जिन हो रहा है, जैसे कि बीस परसेंट का तीस परसेंट का मार्जिन आ रहा है तो वो बढ़िया है। और दोस्तों उसका जो कि प्रोडक्ट का सेलिंग भी कम हो रहा है लेकिन मार्जिन ज़्यादा है तो कंपनी के पास पैसा आ रहा है। कोई ऐसी भी कंपनियां होती है जिसका तो प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा बिक, बिक रहा है लेकिन उसमें मार्जिन उसको कम आ रहा है, एक परसेंट डेढ़ परसेंट का मार्जिन आ रहा है, तो उससे बेहतर तो यही है कि भैया इस पर मार्जिन ज़्यादा आ रहा है, जो कि कम खर्चा में ज़्यादा मार्जिन आ रहा है, तो यह बढ़िया रहेगा। तो यह भी आपको देख लेना है। और जो कि ओ पी एम अगर पंद्रह परसेंट से ऊपर रहेगा तो बढ़िया माना जाता है, चौदह परसेंट, बारह परसेंट, दस परसेंट ये सब बढ़िया माना जाता है। अब हर फील्ड में अलग-अलग होता है, तो उस सेक्टर की और भी कंपनी को उठा के देखिए जिसका भी ओ पी एम बढ़िया हो उसमें इन्वेस्ट कीजिए, तो यह आ जाता है। तो यह भी आपका क्लियर हो गया ओ पी एम। उसके बाद आ जाता है अदर इनकम। अब अदर इनकम कहाँ पे देख सकते हैं, तो यहीं पे आके आप देख सकते हैं अदर इनकम, अदर इनकम यहाँ पर आप देख सकते हैं और क्या क्या है वह सब कुछ भी यहाँ पर आप आके देख सकते हैं। अब कुछ लोग कहेंगे कि भैया अदर इनकम होता क्या है, तो मैं आपको बता दूं यह अदर इनकम वाला है ना, पिछले ही वीडियो में हम आपको समझा दिए हैं क्वार्टरली रिजल्ट वाले में, तब भी मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए अगर कोई कंपनी है वो अपना प्लांट बेच दे रही है, मशीन बेच दे रही है, ज़मीन बेच दे रही है, और इससे जो कंपनी के पास पैसा आता है वह अदर इनकम के अंदर जोड़ा जाता है। तो अदर इनकम में जो कंपनी के पास पैसा आ रहा है अपने एसेट को बेचने के बाद उसी को अदर इनकम के अंदर जोड़ा जाता है। और दोस्तों कंपनी के पास जो कैश है, बैंक में पड़ा हुआ जो कैश है, पैसा है बैंक में पड़ा हुआ है, और उस पर जो इंटरेस्ट आ रहा है वह भी भैया अदर इनकम के अंदर ही जोड़ा जाता है। तो यह सब कुछ हटने के बाद ही, अदर इनकम को हटाने के बाद ही आप किसी भी कंपनी का एनालिसिस कीजिएगा। तो यह तो भैया आपको पता चल गया कि आखिर अदर इनकम का कॉन्सेप्ट क्या होता है। किसी भी कंपनी का आप एनालिसिस कीजिए तो अदर इनकम को आप साइड में रखिए, उसके बाद ही कंपनी को एनालिसिस कीजिए, क्योंकि यह कंपनी के पास जो पैसा आ रहा है ना, यह कंपनी के सेलिंग से नहीं आ रहा है, कंपनी कमा नहीं रही है, बल्कि कंपनी सामान को बेच दे रही है, जिससे कंपनी कमा रही है उसी सामान को बेच दे रही है और उससे कंपनी के पास पैसा आ रहा है। तो अदर इनकम को छांटने के बाद ही आप यहाँ पर जो भी निकालना है वह निकालिएगा। उसके बाद भैया आ जाता है डिप्रिसिएशन। इसका मतलब यह होता है कि मान के चलिए कि कोई कंपनी है, जिसके जो कंपनी है वह कंपनी अपना कमाई करने के लिए, प्रोडक्ट तैयार करने के लिए एक लाख का मशीन खरीदती है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, एक लाख का मशीन खरीदती है। और इस मशीन का जो जो कि टाइम होता है कि कितना दिन तक चलेगा, वो दस साल तक, मान के चलिए दस ईयर तक यह मशीन चलने वाला है। तो दस ईयर तक चलने वाला है तो हर साल इस मशीन का जो कि डिप्रिसिएशन होगा, यानी कि इसका घटेगा, इसका वैल्यू घटेगा, वह दस परसेंट से घटेगा। तो अब यह दस परसेंट से घटेगा तो यह कंपनी से पैसा बाहर थोड़ा ही जा रहा है। दस परसेंट से घट रहा है तो कंपनी से पैसा तो बाहर जा नहीं रहा है, क्योंकि दस साल तो मशीन भी हम चलाएंगे और भैया दस साल से घट रहा है तो ये कंपनी से पैसा बाहर नहीं जाता है, बल्कि सिर्फ दिखाने के लिए रहता है कि यह मशीन का जो कि पैसा लगा हुआ है और यह घट रहा है। तो यह आ जाता है डिप्रिसिएशन, जो कि आपको पता चल ही गया होगा, जो कि आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। उसके बाद आपको देखना है प्रॉफिट बिफोर टैक्स, ये कहाँ पे देखिएगा, जो भी देखना है वो सब यहीं पे आप आके देख सकते हैं। तो इसके लिए भैया पहले तो यहाँ पर देखिए आपको देख लेना है, जो कि क्या हम आपको बताएं, डिप्रिसिएशन यह देख लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या देखना है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स, ये कहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है। थोड़ा सा नीचे की तरफ आइए, प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो कि यहाँ पर आपको मैं लिख भी दिया हूँ, तो यह आपको देख लेना है। जैसे कि मार्च दो हज़ार तेईस का हम देख रहे हैं, तो मार्च दो हज़ार तेईस का जो कि कहाँ पे गया भाई, यहाँ पर थोड़ा सा मैं और बड़ा कर लूँ जिससे कि आपको दिखाई दे। प्रॉफिट बिफोर टैक्स मार्च दो हज़ार तेईस का, मार्च दो हज़ार तेईस यही वाला ना लाइन है, यह वाला लाइन है। तो यहाँ पर आते हैं हम, यहाँ पर आते हैं तो दो हज़ार तेईस का यहाँ पर है, यह वाला है, आप आके यहाँ पर देख लीजिएगा। तो यह है। अब दोस्तों यह क्या होता है, तो इसका मतलब होता है कि कंपनी अपना प्रोडक्ट बनाई, सेल की, कंपनी के पास पैसा आया, कंपनी के पास पैसा आ गया, अब यह कंपनी का प्रॉफिट दिखाई दे रहा है कि इतना का प्रॉफिट कंपनी को हुआ है। लेकिन यहाँ पर देखिए बिफोर टैक्स दिखाई दे रहा है, इसका मतलब है कि कंपनी के पास पैसा आ चुका है, उसके सामान बेचने से कंपनी जो भी खर्चा है वो सब कुछ निकाल ली। जैसे कि कोई प्रोडक्ट तैयार की तो उसे बेची, उसमें जो खर्चा आया वो भी छांट दी, सब कुछ कर दी, उसके बाद जो कंपनी के पास पैसा आया है वही प्रॉफिट होता है। अब यहाँ पर बिफोर टैक्स दिखाई दे रहा है तो कंपनी के पास पैसा तो आ चुका है, लेकिन इस पैसे पे अब कंपनी टैक्स नहीं भरी है, तो टैक्स नहीं भरी है वही भैया प्रॉफिट बिफोर टैक्स होता है। अब टैक्स भर देगी कंपनी, अब यहाँ पर ये टैक्स भर देगी तो कंपनी का नेट प्रॉफिट निकल जाएगा, यानी कि कंपनी के पास कुल पैसा कितना आया सारा खर्चा काटने के बाद। तो यह यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, तो यह भी आपको देखना होता है। उसके बाद टैक्स के बारे में तो बता ही दिए कि कंपनी कितना परसेंट टैक्स भर रही है और कब कितना इसका चल रहा है। यहाँ पर दोस्तों अब दो हज़ार तेईस में बाईस परसेंट बढ़ी थी, अभी पच्चीस परसेंट है, सोलह परसेंट था, तीन परसेंट था, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यह टैक्स वाला हो गया, जो कि यहाँ पर आप देख लिए। अब दोस्तों आपको देख लेना है कंपनी का नेट प्रॉफिट, जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी भैया यही है नेट प्रॉफिट ही। वो सब कुछ यहाँ पर ये जितना भी लिखा हूँ ये सब कुछ को साइड में कर दीजिए और यहाँ पर आके आप नेट प्रॉफिट को देखिए। अगर नेट प्रॉफिट हर साल बढ़ रहा है कंपनी का, हर साल नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है अगर कंपनी का, दूसरा सब कुछ भाड़ में जाए, अगर हर साल कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है तो बढ़िया है, आप उस कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि सारा कुछ छांटने के बाद कंपनी के पास पैसा आ रहा है और हर साल कंपनी का पैसा बढ़ रहा है, तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है भाई, कुछ नहीं हो सकता है। तो यही आपको देख लेना है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इस साल का भी स्थिति अच्छा ही है, कोई ख़राब नहीं है। तो यह तो भैया आपको पता चल गया। इस प्लस वाले पर क्लिक करके और भी डेटा अगर आपको चाहिए तो वह आप देख सकते हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर नेट प्रॉफिट वाला हो गया, उसके बाद आपको ईपीएस देखना है, अर्निंग पर शेयर। इसका फॉर्मूला होता है नेट प्रॉफिट बाटा टोटल नंबर ऑफ शेयर, यानी कि कहने का मतलब है कि हर शेयर पर कितना रुपया आया कंपनी के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, जो कि अब की बार का कितना है भाई, 2023 का अंठानवे रुपया और अब की बार का तो एक सौ दो रुपया है। जितना ज़्यादा रहेगा उतना ही बेहतर हम शेयर होल्डर के लिए रहेगा। तो यह तो आपको समझ में आ गया। उसके बाद आ जाता है आखिरी डिविडेंड, जो कि यहीं पे आप आके देख सकते हैं भाई, इसी के अंदर आके आप देख सकते हैं डिविडेंड पे आउट परसेंट के टर्म में, तो कंपनी कितना परसेंट डिविडेंड दे रही है वो आप देख सकते हैं। या डिविडेंड का कॉन्सेप्ट क्या होता है कि कई बार क्या होता है कि जो कंपनियां होती हैं वो अपने बहुत सारी कंपनियां होती हैं, जैसे कि अगर रिलायंस इंडस्ट्री की बात करें तो ये डिविडेंड दे रही है, जो कि आपको दिखाई दे रहा है नौ दस परसेंट के करीब करीब, कितना था भाई यहाँ पर नौ परसेंट के करीब करीब था। तो यह अपने शेयर होल्डर को अपने कमाई में से नौ परसेंट डिविडेंड दे देगी, सभी लोगों में बांट देगी। तो यह एक तरीके से शेयर होल्डर के लिए होता है कि उनको थोड़ा शेयर उस कंपनी में इन्वेस्ट किया तो प्रॉफिट हुआ तो उनको भी पैसा मिल गया, तो यह भी बढ़िया रहता है। लेकिन देखिएगा कि कोई कंपनी ज़्यादा डिविडेंड दे रही है तो उस कंपनी से दूर रहिएगा, क्योंकि वह लोगों में ही पैसा बांट देगी तो भैया वो अपना बिजनेस कहाँ से करेगी। तो जो कम डिविडेंड दे रही है वही आपके लिए बढ़िया रहेगा। तो इसमें हम आपको profit and loss statement के ऊपर सब कुछ बता दिए कि क्या आपको देखना है, कैसे देखना है और किसका क्या मतलब होता है। अब नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगा balance sheet के ऊपर और उसके बाद एक और वीडियो आएगा कैश फ्लो के ऊपर। तो हाल फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। चलिए अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।